इस दिव्य स्थान पर उपस्थित एवं अनुपस्थित दृश्यमान अदृश्यमान सर्व कल्याणकारी पवित्र जीवों का मैं परमात्मा के जगत में सप्रेम सहृदय स्वागत कर रहा हूँ, वंदन कर रहा हूँ। आज का ये सुंदर मंगल प्रभात, हो सकता है इस पृथ्वी पर, इस मृत्यु लोक पर कई सारे जीव शरीरों की जीवन की यात्रा का अंतिम पड़ाव हो। ये भी तो हो सकता है आज का ये सुनहरा मंगल प्रभात इस पृथ्वी पर, इस मृत्यु लोक पर कई सारे जीव शरीरों की जीवन की यात्रा का नया प्रारंभ हो। हम दोनों प्रकार के जीव शरीरों की आगे की कल्याणकारी मंगलमय जीवन यात्रा के लिए हमारी सभी की ओर से इस दिव्य स्थान से, इस पवित्र स्थान से शुभकामनाएं प्राप्त हैं। The school of spiritual science, आत्मिक विज्ञान की पाठशाला, the school of divine techniques, Divya तकनीकी की पाठशाला, दिव्य श्री महामृत्यु महाअमृत विश्वविद्यालय, Natrajpuram, खेड़ ब्रह्मा, गुजरात, जिसका उद्देश्य है मनुष्य को अपनी निजी संपत्ति, अपनी परम संपदा, अपनी आत्मिक शक्ति से परिचित करना, जिसके साथ जुड़ता है जीवन का परम आनंद, जीवन की शांति, जीवन जीने का उत्साह, उमंग, प्रेम, करुणा, मित्रता, हमारी आत्मिक संपदा। इससे परिचित करने का उद्देश्य ये पाठशाला का, ये विश्वविद्यालय का, किस तरह से हर परिस्थिति में हम सर्वश्रेष्ठ जीवन का जो स्वाद है वो ले सके।
इन दिनों जो मैं बात कर रहा हूं वो है आदि गुरु शंकराचार्य रचित, उससे प्रकट हुई भारत माता की पवित्र भूमि पर जो आत्मिक संदेश प्रकट हुआ कविता के रूप में, प्रार्थना के रूप में, निर्वाणषटकम, उस पर मैं आपको ले जाऊं। इससे पहले 3 एसेंशियल मोस्ट एक्सरसाइज, बहुत जरूरी। अंतर जगत का जो दर्शन है, अंतर जगत का जो उड्डयन है, उठना है ऊपर, प्लेन को ऊपर उठाना है भीतर का, उससे पहले 3 बहुत सरल लेकिन एसेंशियल मोस्ट एक्सरसाइज, ये एक्सरसाइज की ओर ले जाऊं। इससे पहले एक प्रश्न है। परम पूज्य गुरुजी સવિનય જણાવવાનું કે જેને ગ્લુકોમા હોય છે, મારે છે, અને જેણે આંખનો મોતિયો ઉતાર્યો હોય અને લેન્સ મુકાવ્યા હોય તેમણે આંખ પણ ચોળવાની મનાઈ હોય છે ડોક્ટરોની. તો આપણે સવારે આંખ ભીંસવાની અને મસ્તક પાછળ લઈ જવાની એક્સરસાઇઝ બહુ જોર લગાવવી કરવી કે નહીં, તે માર્ગદર્શન આપવા વિનંતી. એ જ લેખિતન રામુના પ્રણામ. રામુ એટલે આપણા પ્રિય વૈશ્વિક પરિવારના રામુ મામા जो पूछ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि आंख की अगर आपने कैटरेक्ट का ऑपरेशन करवाया है या कॉन्टेक्ट लेंस बिठाया है या ऐसा कुछ भी आंख के साथ हुआ है और डॉक्टरों की ऐसी एडवाइस है कि इसको कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना है, मैं आपको एक कहूंगा, चाहे मेरा डाइट का गाइडेंस हो, चाहे शारीरिक तल का गाइडेंस हो, आपको एक ही देखना है एक्सरसाइज में। मैं ऐसा नहीं कहता कि शरीर की मर्यादा से ऊपर चले जाओ, समझ के साथ काम करना है। आपको लगे ये एक्सरसाइज करने से मुझे तकलीफ हो रही है, छोड़ दो, कम कर दो, कॉन्ट्रैक्शन कम कर दो। आपको लगे कि नहीं मैं इतना कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा हूं, इससे मुझे तकलीफ हो रही है, हल्का कॉन्ट्रैक्ट करो जितना, छोड़ दो इस एक्सरसाइज को। जहां तुम्हें लगे कि ये मेरे लिए सूटेबल नहीं हो रही है, छोड़ दो। ठीक है, इस तरह से समझ के साथ हम जो काम कर रहे हैं, धर्म, धर्म का अर्थ है परम समझ, कोई जड़ता नहीं। प्रथम एक्सरसाइज नेक ओरिएंटेड, बहुत महत्वपूर्ण एक्सरसाइज नेक। इस तरह से करेंगे, नेक को लेफ्ट साइड ले जाएंगे, शोल्डर वहां का वहां, नेक झुकाएंगे, टच करेंगे कान को शोल्डर के साथ, धीरे धीरे पूरा हो जाएगा। नेक पर चर्बी संपूर्ण अवैज्ञानिक, राइट टच करवाने की कोशिश करें। जब तक मैं न कहूं आप अपना चेहरा राइट शोल्डर के साथ बनाए रखें। उठाए, लेफ्ट, 3 आवर्तन करेंगे, ब्रह्मा विष्णु महेश, कम से कम 3। चलो राइट साइड धीरे धीरे, left side, right side, straight, straight जरूरी, ये एक्सरसाइज के बाद स्ट्रेट। इसमें भी समझे, अगर ये एक्सरसाइज में आपको चक्कर जैसा लगे, एक्सरसाइज स्टॉप कर दे थोड़े समय के लिए, फिर करोगे। इसमें कुछ घबराने की चीज नहीं। कई समय से अगर आपने आपके मसल्स का उपयोग नहीं किया है और करोगे तो ब्रेन के जो सेंटर है उस पर प्रभाव बढ़ जाता है ब्लड का, इसके कारण चक्कर जैसा लगता है, या कम हो जाता है ब्लड या ज्यादा हो जाता है। लेकिन इस पर घबराने की कोई जरूरत नहीं। जहां तुम्हें अनईजीनेस लगे एक्सरसाइज में, वहां स्टॉप कर दें और थोड़ा समय वेट करके एक्सरसाइज को करें। अब महत्वपूर्ण बात, दाढ़ी को टच करेंगे गर्दन के साथ, जिसकी क्षमता है विद the force, जिसे लगता है ये मेरे लिए ठीक नहीं है तो कम फोर्स के साथ दाढ़ी को टच करेंगे गर्दन के साथ। थूक को भीतर निकालेंगे, ठीक से समझे, जैसे ठंडी बढ़ेगी कोरोना बढ़ेगा। कोरोना के एटमॉस्फेयर में आपका गला सूखा रहना अवैज्ञानिक। थूक और urine, the most antiseptic solution, natural solution. थूक को गले में निकाले, गला भीगा रखे। जब तक मैं न कहूं आप अपनी गर्दन के साथ दाढ़ी को बनाए रखें। टेंशन रिलीज करने की एक्सरसाइज विधि, ब्यूटीफुल डिवाइन टेक्निक। मस्तक ऊपर उठाएंगे, आंखों को खोल देंगे, पीछे की ओर ले जाएंगे चेहरा, पीछे की ओर देखने की कोशिश। जब तक मैं न कहूं पोज बनाए रखे। फिर से नीचे की ओर, दाढ़ी टच करेंगे गर्दन के साथ।
आपकी थायराइड ग्लैंड पर इसका बहुत गहरा प्रभाव आता है। हाइपोथायरॉयडिज्म या थायराइड संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, इसमें इस एक्सरसाइज से फर्क पड़ना शुरू हो जाएगा। मात्र आपको ध्यान देना है, रेगुलर एक्सरसाइज जब भी याद आए। ये ऐसी एक्सरसाइज है आप कब भी कर सकते हो दिन में। थूक को गले में निकाले, फिर से चेहरा ऊपर उठाएंगे, आंखों को खोल देंगे, पीछे ले जाएंगे, आंखें खुली, पीछे की ओर दर्शन। आपके भीतर जो भी अभी बोझ है, मन का, शरीर का, भाव का, अनुभव करे। संपूर्ण बोझ रहित अवस्था, संपूर्ण निर्बोझ अवस्था। आगे ले आए चेहरा, फिर से एक बार, लास्ट टाइम। गर्दन के साथ दाढ़ी को जोड़ेंगे विद the force. थूक को गले में निकालना है पूरे दिन। सुबह में उठो, स्मरण परमात्मा का बाद में करना, पहले थूक को गले में निकालो। डाइजेशन ओरिएंटेड कोई भी प्रॉब्लम है, आपका नाभि केंद्र के कोई भी प्रश्न, उसको दूर करने की सरलतम विधि। आप परिचित हो, आप स्वयं करो, जो इंटरेस्टेड है उसे करवाओ। ज्ञान को फैलाओ इस पृथ्वी पर, सत्य के ज्ञान को। Normal, normal. दूसरी एसेंशियल मोस्ट एक्सरसाइज, सांस उच्छ्वास। जब भी मैं बोलूंगा सांस उच्छ्वास, मैं आपके भीतर डाल दूंगा सांस उच्छ्वास के साथ आपकी शांति का संबंध। जितनी गहरी सांस, जितनी गहरी उच्छ्वास। ऐसे जब भी आपको लगे मुझे बहुत अशांति जैसा लग रहा है, बेचैनी जैसा लग रहा है, वैसे तो अगर आप रेगुलर ये एक्सरसाइज करोगे, अशांति आपको छूना असंभव। चाहे कोई भी परिस्थिति हो, आप स्थिर, अपने में स्वस्थ, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, भावात्मक रूप से, आत्मा के संपर्क में। सांस उच्छ्वास संबंधित एक्सरसाइज। उच्छ्वास को ठीक से समझे, उच्छ्वास को बाहर छोड़ना, बाहर रोकना कौन सी विधि है? क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, तिरस्कार, यहां तक कि काम वासना अगर आपको हैरान कर रहे हैं, अगर आपको हैरान कर रहे हैं, तो उसका इतना ही अर्थ है कि आपकी जो उच्छ्वास है वो ठीक नहीं हो रही है, उच्छ्वास का रेट ठीक नहीं है और उच्छ्वास का जो समय है बाहर ठहरने का वो कम हो रहा है। ठीक से समझना। यहां तक कि एक व्यक्ति दूसरे को छरी मारता है, उदाहरण के रूप में मैं तुम्हें कहता हूं, उसका इतना ही कारण है, जब छरी मारता है उच्छ्वास बाहर ठहर जाती है। जब काम वासना में मनुष्य उतरता है अंतिम चरण में उच्छ्वास बाहर छोड़ देता है। जब तुम आनंद का अनुभव करते हो काम वासना में, तब भी उच्छ्वास बाहर छोड़ अपने आप, ये प्राकृतिक है। अगर ठीक से तुमने उच्छ्वास बाहर छोड़ी और बाहर रोके रखी, तुम्हारे जीवन से भय चिंता कम होते जाएंगे। अनुभव करो 90 डेज एटलीस्ट, समझो इसका विज्ञान। मैं तुम्हें डिटेल में कहूंगा कि क्यों 90 डेज, लेकिन अभी समझो, जहां से तुम कोई भी प्रक्रिया शुरू करो एटलीस्ट 90 डेज उसे मेंटेन करने का प्रयत्न करो, ताकि तुम्हें पता चले कि मेरी बात कितनी सत्य है कितनी सत्य नहीं है। अगर सत्य है तो तुम बहुत से ऐसे रहस्य हैं जीवन के जो समझने के लिए तुम्हारे पास समय रहेगा। इसलिए तुम्हें एटलीस्ट 90 डेज एक्सरसाइज पर ध्यान देना है। जो भी मैं बताता जाऊं तुम्हें लगे ये मेरे लिए सूटेबल है, उसे छोड़ना नहीं है। <clears throat> उच्छ्वास जो है वो सारे नकारात्मक बोझिल भाव संपूर्ण समाप्त कर देती है ये प्रक्रिया। आज जो मैं प्रक्रिया ले रहा हूं, 4 बंद एसेंशियल जो प्रक्रिया है, हम 4 बार करेंगे। 3 बंद संबंधित ये प्रक्रिया है और प्रक्रिया हम 4 बार करेंगे। पहले एक एक बंद एक एक उच्छ्वास के साथ और लास्ट में तीनों बंद एक उच्छ्वास के साथ, इस तरह से 4 बार ये प्रक्रिया करेंगे। पहला बंद, तुम उच्छ्वास को बाहर छोड़ोगे आवाज के साथ, ताकि भीतर जो भी भय है, चिंता है, आवाज से बाहर निकल जाता है। अनुभव करें। उच्छ्वास को बाहर छोड़ेंगे, दाढ़ी को टच करेंगे गर्दन के साथ। मैं आपके समक्ष जब तक क्षमता है उच्छ्वास को बाहर बनाए रखने की, उच्छ्वास को बाहर ही छोड़े रखे, मृत्यु संबंधित सारे भय, चिंता इस प्रक्रिया से विलीन हो जाते हैं। जीवन निर्भयता की ओर बहता है, श्रद्धा की ओर, विश्वास की ओर। जैसे ही उच्छ्वास की क्षमता समाप्त हो जाए, आंखें बंद रखे, सांस उच्छ्वास सामान्य हो जाने दे। एक्सपीरियंस शांति, एक्सपीरियंस रिलैक्सेशन।
स्मरण आए, थूक को गले में निकाले। कोरोना का एटमॉस्फेयर, गले का सूखा रहना अवैज्ञानिक, थूक सबसे बड़ा एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन परमात्मा ने बनाया हुआ। दूसरी प्रक्रिया में प्रवेश करेंगे। दूसरा बंद, उच्छ्वास को बाहर छोड़ेंगे और पेट को अंदर लेंगे। आपको ध्यान देना है, पेट को अंदर लेना, ठीक से समझना है। जैसे कि सुबह में तुमने अंजीर खाया है, चाय पी है, बादाम खाई है, कुछ नाश्ता किया है, तो जब तुम पेट अंदर लेते हो तुम्हें पेन जैसी फीलिंग होती है, तो वहां से आगे नहीं बढ़ना है, जहां तक आपको कंफर्टेबल लगे ये प्रक्रिया करनी है। समझ के साथ उच्छ्वास को बाहर छोड़ेंगे। दूसरा बंद, पेट। अभी गर्दन पर ध्यान मत देना, तुम पेट पर ध्यान दो। उच्छ्वास को बाहर छोड़ो, पेट को अंदर खींचो। मैं आपके साथ आवाज के साथ छोड़े। चेहरा सीधा भी रख सकते हो, आंखें बंद, पेट को अंदर खींचो। क्षमता है उच्छ्वास को बाहर छोड़े रखने की, तब तक उसका उपयोग करो। 3 उच्छ्वास की प्रक्रिया में आप निर्भर हो जाओगे, अनुभव करो। साइकोलॉजिकल जितने भी प्रश्न है आपके, प्रॉब्लम्स संपूर्ण मिट जाएंगे, संपूर्ण जीवन नए विश्वास के साथ। जैसे ही क्षमता समाप्त हो जाए, सांस उच्छ्वास सामान्य, एक्सपीरियंस, एंजॉय, शांति, रिलैक्सेशन। स्मरण आए, थूक को गले में निकाले। तीसरी उच्छ्वास संबंधित प्रक्रिया में प्रवेश करेंगे। चेहरा सीधा ही रखेंगे। तीसरी जो प्रक्रिया है, उच्छ्वास को बाहर छोड़ेंगे। मल मूत्र के जो स्नायु है उसे ऊपर खींचना है, ऊपर की ओर। आपका चेहरा सीधा, प्रयत्न करें। उच्छ्वास को आवाज के साथ बाहर फेंके। जब तक क्षमता है मल मूत्र के स्नायुओं को ऊपर खींचे, टिकाए रखे। जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, ये मसल्स पर हमारा कंट्रोल कम हो जाता है। ये प्रक्रिया से आप जितना जियो, स्वस्थता के साथ जियो, ऐसी मेरी भावना, प्रार्थना। मूलाधार चक्र को ठीक से समझना है, संभालना है। जीवन का आधार मल मूत्र के स्नायुओं को ऊपर खींचो, टिकाए रखो।
जैसे ही क्षमता समाप्त हो जाए, आंखों को बंद कर दे, सांस उच्छ्वास सामान्य हो जाने दे, एंजॉय रिलैक्सेशन, शांति। इस प्रक्रिया से तुम्हारे जीवन में शांति बढ़ती जाएगी, संतोष बढ़ता जाएगा, सरलता बढ़ती जाएगी, सहजता बढ़ती जाएगी, श्रद्धा विश्वास बढ़ता जाएगा, प्रेम करुणा मित्रता बढ़ती हुई मालूम पड़ेगी। निर्भार निर्बोझ रसपूर्ण जीवन उद्देश्य है विश्वविद्यालय का। आंखें खोलेंगे। चौथी उच्छ्वास संबंधित प्रक्रिया, जो हमने तीन बंध लगाए, पहला गला, दूसरा नाभि, तीसरा मूलाधार चक्र संबंधित मलमूत्र के स्नायु को ऊपर खींचना। ये तीनों जो स्थान है, <clears throat> ऐसा समझो ये तीनों स्थान पर शक्ति का प्रकार बदल जाता है। शक्ति का जो स्वरूप है, आगे हम पूरा डिटेल में जाएंगे, लेकिन आप अभी इतना समझो कि शक्ति का जो प्रकार है, तीनों बंध का संबंध शक्ति के साथ, और कौन सी शक्ति? जो शक्ति से हमारा जीवन प्रकट होता है और हमारा जीवन चलता है। और ये बंध जितने आपके व्यवस्थित, आपका जीवन स्वस्थ। चौथी प्रक्रिया उच्छ्वास संबंधित, उच्छ्वास को आवाज के साथ बाहर फेंकेंगे, तीन बंद एक साथ लगाएंगे, प्रयत्न करें। बहुत सरल विधि। गले को टच, गले के साथ टच करो, दाढ़ी को, एक पेट को जितनी क्षमता है, पेट दुखना नहीं चाहिए उतना पेट को अंदर खींचो, कोई प्रॉब्लम नहीं, और मलमूत्र के स्नायुओं को ऊपर खींचो। तीन बंद एक साथ लगाने की कोशिश करो, अभ्यास करो। उच्छ्वास आवाज के साथ फेंको। क्षमता समाप्त होते ही आंखों को बंद रखे, चेहरा सीधा कर दे। एंजॉय रिलैक्सेशन, शांति का अनुभव करे। जीवन की शांति प्रतिपल हमारे साथ।
केवल जो जरूरत है वो है कुछ सामान्य प्रयत्न की, और परम खजाना जीवन का, परम संपदा हमारे हाथ में। आंखों को खोल देंगे। Third essential most exercise related with eyes. ये ऐसी आंख की एक्सरसाइज है, ठीक से इसे की जाए फिजिकल रूप में भी आपके चश्मा के नंबर संपूर्ण निकल सकते हैं। मैं एक्सरसाइज की रीत भी बताऊंगा, <clears throat> पहले परिचित हो जाए एक्सरसाइज से, फिर ये एक्सरसाइज जिसे आंख की तकलीफ है, वो सूर्य का रंग जब केसरी है या पीला है सुबह में, व्हाइट सूर्य में ये एक्सरसाइज नहीं करनी है। सूर्य के प्रकाश में जब करनी है तो मैं सूर्य के प्रकाश में, सूर्य को देखने की जरूरत नहीं, लेकिन सूर्य प्रकाश में करने से नेचुरली जो विटामिन डी है, जो आंख के स्वास्थ्य के लिए भी उपयोगी है, वो ऐसे ही मुफ्त में मिल जाएगा तुम्हें, कोई गोली खरीदने की जरूरत नहीं, खाली सूर्य प्रकाश का कांटेक्ट। और बहुत सी विधायत्मक शक्ति खाली सूर्य दर्शन से तुम्हारे भीतर प्रविष्ट होती है। आंख बहुत महत्वपूर्ण ऑर्गन, हम जिसे विचार कहते हैं उसका गहरा संबंध तुम्हारी आंखों के साथ। तुम जो देखोगे वो तुम्हारे भीतर वो आकृतियां बनती जाएगी, वो और आखिर में वो विचार के रूप में, कल्पनाओं के रूप में, स्वप्न के रूप में तुम्हारे अंतर्जगत में प्रकट होती रहेगी। तो ये एक्सरसाइज सूर्य के प्रकाश में करनी है तो केसरी या पीला रंग का सूर्य, उसकी हाजिरी में ये एक्सरसाइज कर सकते हो। सफेद सूर्य की हाजिरी में सूर्य प्रकाश, सूर्य के सामने देखना नहीं है, केसरी येलो सूर्य देखने में कोई दिक्कत नहीं है। संपूर्ण वैज्ञानिक केसरी और येलो सूर्य प्रविष्ट हो रहे हैं। आंख की एक्सरसाइज, वॉच स्ट्रेट, सामान्य आंख। सीधी रेखा में देखे, आपकी रीढ़ सीधी। Open the eyes maximum as much as possible. Normal. Close the eyes normal. Contract the eyes with the facial muscles. मेरा चेहरा आपके समक्ष।
अगर आपको लगता है इससे आपको डिस्कम्फर्ट हो रहा है तो ये एक्सरसाइज बहुत जोर से न करे या न करे। Relax, open the eyes, normal, maximum, normal, close the eyes, normal, contract the eye muscles with the facial muscles, maximum, normal, open the eyes, normal, maximum, normal, close the eyes, normal. सिकुड़े चेहरा, मेरा चेहरा आपके समक्ष। सारे नकारात्मक भावों का असर हमारे चेहरे पर आता है, उसे दूर करने की अद्भुत विधि अनुभव करें। आपका चेहरा ऐसे ही तेजस्वी होता जाएगा। उम्र बढ़ने के साथ साथ चेहरा डल नहीं होना चाहिए। उम्र बढ़ने के साथ सफेद बाल के साथ आपका चेहरा तेजस्वी लगना चाहिए। Open the eyes, normal, maximum, normal. Watch left hand side. टिकाओ आंख की पुतली, चेहरा सीधा, रीढ़ सीधी। बीच में जब भी स्मरण आए थूक को गले में निकालो। कोरोना का वातावरण, स्ट्रेट, राइट हैंड साइड टिकाए, स्ट्रेट, अप आकाश की ओर टिकाए, स्ट्रेट, डाउन धरती माता की ओर टिकाए, straight, left, right, left, right, left, right, up, down, up, down, up, down, straight, left, up, right, down, straight, right, down, left, up, straight, Left, right, up, down, straight. Right, left, down, up, straight. Close the eyes. आंखों को बंद कर दे। आपकी आंखें स्वच्छ हो गई। मुझे यहां बैठे मालूम होता है आपकी आंखें स्वच्छ हो गई। भूतकाल समाप्त। Now you are in the contact with completely वर्तमान। Close the eyes, watch straight. सीधी रेखा में देखे बंद आंखों के साथ। आपका अपना अंतर जगत, no one is allowed. Watch straight, बंद आंखों के साथ। वॉच लेफ्ट, आपके अंतर जगत का लेफ्ट कॉर्नर ठीक से जांच ले, कोई विचार दारू का अड्डा नहीं बना रहा है ना। You are the police. Watch right, ठीक से जांच ले, कोई विचार आपके साम्राज्य पर कब्जा नहीं जमा रहा है ना। वॉच राइट, आंख की पुतली राइट साइड में, स्ट्रेट। अप, आपके अंतर जगत की ऊंचाई, जितना ऊपर देख सको आपका अपना आकाश। डाउन, आपके अंतर जगत की गहराई, धरती माता की ओर। वॉच डाउन, जितनी गहराई देख सको आपके भीतर के, आपकी अपनी। स्ट्रेट, लेफ्ट, बंद आंखों के साथ कर रहे हैं exercise. Left, right, left, right, straight, up, down, up, down, up, down, straight, left, up, right, down, straight, बंद आंखों के साथ आंख की एक्सरसाइज अंतर जगत की शुद्धि में उपयोगी होती है। बिन जरूरी विचार, बिन जरूरी शारीरिक संवेदनाएं, अस्त व्यस्त भाव विलीन हो जाते हैं। अनुभव करें अभी शुद्धिकरण का, अंतर जगत की शुद्धिकरण। अंतर जगत में यात्रा करनी है, शुद्ध करे आकाश को। Watch right, down, left, up, straight. आंखों को बंद रखे। अंतर्दर्शन का प्रथम सोपान, प्रथम दर्शन आपकी शारीरिक संवेदना, पांव के अंगूठे से लेकर मस्तिष्क तक देखे, अनुभव करे। Watch and experience the feelings, sensation of overall body. शरीर में कहीं भी पीड़ा है या पीड़ा रहती है, उस प्रदेश की संवेदनाओं का भी दर्शन करें। समझ लो आपके घुटनों में पीड़ा रहती है, जनरल घुटनों के प्रदेश का दर्शन करें। आपको हेडेक रहता है, सर दर्द रहता है, सर की संवेदनाओं का दर्शन करें, गायब हो जाएगा। शरीर की रिजर्व्ड एनर्जी का रचनात्मक उपयोग करना है, अन्यथा वो नकारात्मक भाव, नकारात्मक विचार, शरीर संबंधित पीड़ा में व्यर्थ चली जाएगी वो शक्ति। दूसरा दर्शन, विचार। आपके भीतर उद्भव होते हुए विचार अनुभव करो। जैसा शरीर ऐसा विचार, प्रतिपल। ठीक से दर्शन करोगे, एक भी विचार की क्षमता आपकी आंख की शक्ति के सामने खड़े रहने की ताकत नहीं है। आप देते हो ताकत विचारों को, देखने जाओगे, ढूंढने जाओगे, विचार कोई कोने में नहीं मिलेगा। अनुभव करो बात। और फिर भी अगर विचार मिल जाए तो उसे पूरा देखो, कौन से पात्र है विचार में, क्या क्या बोल रहे हैं, कौन सी सिचुएशन है। तीसरा दर्शन, भावदशा, मूड, अनुभव करो। Watch and experience the type of your mood, your bhavdasha now. अच्छा मूड, बुरा मूड, बोझिल मूड, निर्भार मूड। <clears throat> ठीक से अभ्यास करोगे तो थोड़े दिन में मुझे बुरा मूड शब्द निकाल देना पड़ेगा। दर्शन की प्रक्रिया को ठीक से समझो, आपकी आंख की ताकत को जानो पहचानो। जहां पर आपके भीतर की आंख का प्रकाश पड़ा, अगर वो असत्य है तो उसे छोड़ देना पड़ेगा, वो कोना, और सत्य है प्रज्वलित हो जाएगा। अनुभव करो। चौथा दर्शन, किसकी है ये पवित्र तटस्थ आंख जो हमारे सबके भीतर, हम उसे कहे ना कहे, प्रतिपल दर्शन करती ही जा रही है, करती ही जा रही है, करती ही जा रही है। किसकी है ये आंख? कहां पर है ये आंख? ढूंढो। अब आप अपनी आंख की पुतली बंद आंखों में ही ऊपर की दिशा में स्थिर करेंगे, ऊपर ले जाए, बंद आंखों से ऊपर देखने का सहज प्रयत्न। मस्तिष्क के प्रदेश की संवेदनाओं का दर्शन करने का, अनुभव करने का प्रयत्न करें।
मस्तिष्क के प्रदेश की संवेदना का दर्शन करने का, अनुभव करने का प्रयत्न करें। आपकी आंख की पुतली ऊपर की ओर रखें। मस्तिष्क का प्रदेश ठीक से जानना है इसे। जहां से हम कल्याणकारी भावना प्राप्त करते हैं। हमारे भीतर का अंतरावकाश, इसकी उत्तर दिशा, दक्षिण दिशा, पूर्व दिशा, पश्चिम दिशा, अंतरावकाश की उपदिशाएं, ईशान, अग्नि, नैऋत्य, वायव्य, अंतर्जगत की ऊर्ध्वगामी दिशा, अंतर्जगत की अधोगामी दिशा, सर्व दिशाओं से कल्याणकारी भावनाएं प्राप्त होती है हमें। भीतर से, भीतर से कल्याणकारी आकाश का संपर्क कर रहे हैं आप। वेद का वाक्य, आनो भद्राः क्रत्वो यंतु विश्वतः। प्रार्थना है, कितनी सुंदर प्रार्थना, भावार्थ देखना। आनो भद्राः क्रत्वो यंतु विश्वतः, विश्व की सर्व दिशाओं से, भद्र का अर्थ है कल्याणकारी, विश्व की सर्व दिशाओं से हम कल्याणकारी भावनाओं को प्राप्त करें, ये प्रार्थना है। आपकी आंख की पुतली नॉर्मल, वॉच स्ट्रेट। प्रवेश करेंगे अर्धनिमीलित आंख, आधी खुली आंख, आधी बंद आंख। आधी खुली आंख से बहिर्जगत का संपर्क, बहिर्गामी जीवन, इंद्रियगत जीवन जो आधारित है शरीर पर, शरीर की इंद्रियां, परमात्मा की महामूल्य भेंट ये शरीर, इसका सदुपयोग हमारे हाथ में। आदि बंद आंख, अंतर जगत का जीवन, आत्मा ओरिएंटेड, आत्मा केंद्र। प्रयत्न करें नासिका का अग्रभाग देखने का।
सहज प्रयत्न, नासिका का अग्रभाग देखना। ये प्रक्रिया आपकी शक्ति को, कुंडलिनी शक्ति जो कि सुसुप्त अवस्था में जब हम ध्यान नहीं देते रहती है, जैसा तुम्हारा ध्यान जाता है ये शक्ति त्रिनेत्र की ओर बहती है। मूलाधार चक्र की ये शक्ति है जिससे हमारा शरीर चलता है, शारीरिक रूप में जीवन की नाव चलती है। ये शक्ति ऊर्ध्वगामी दिशा में बहती है। इसकी ये छोटी सी प्रक्रिया, जब भी आंख बंद करे या खोले, अर्धनिमीलित आंख को महत्व दे। धीरे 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 जितनी शांति से आंख खोल सको, स्टेप बाय स्टेप। 3 स्टेप में आंख खोल सकते हो, 7 स्टेप में आंख खोल सकते हो, 11 step. This is the micro exercise. ये है <clears throat> योगिक व्यायाम। शांति से आंखों को खोलना, शांति से आंखों को बंद करना। उतावड़, हतार हतार, नेपाली शब्द हतार हतार, हेस्ट, उतावड़ आत्मा का स्वभाव नहीं है। पूरे दिन में जब उतावड़ का अनुभव करो तब जानो तुम आ गए मन के क्षेत्र में। मन का अर्थ है कुछ पाना है। उतावड़ का अर्थ है जल्दी जल्दी पालूं, कहीं कोई और न ले जाए जो मुझे पाना है। ये कितना अच्छा है कि परमात्मा हमारे अंदर है और उसे पाना है। नहीं तो जो उतावड़ करने वाले होते वही परमात्मा को लेकर चले जाते कहीं और हमारे हाथ में कुछ नहीं आता। लेकिन परमात्मा गढ़ता है अपने बच्चों को, तो उसे पता है कि ये लोग क्या करेंगे, कहां पर झगड़ा करेंगे, इसलिए वो बाहर रहा ही नहीं। <clears throat> शांति आत्मा का लक्षण। ये जीवन खोज है, ये जीवन का लक्ष्य है परमात्मा का दर्शन। शांति <clears throat> किस तरह से मिलती है हमें अपने अंदर? ये धर्म का उद्देश्य। सनातन का अर्थ है सत्य। सनातन का अर्थ है जो सदा से है सदा रहेगा।
और एक ही मात्र सनातन है, सत्य एकमात्र इस पृथ्वी पर अवकाश, चाहे वो बहिर्गामी अवकाश हो चाहे वो अंतर्गामी अवकाश हो। अंतर्गामी अवकाश का प्राचीन नाम, संस्कृत नाम, पोइटिक नाम, काव्यात्मक प्रार्थनामय नाम आत्मा। और कितनी सुंदर विधि, प्रातःकाल का समय, सूरज आ गया, एक्सरसाइज भी हो गई, शुद्ध अंतर जगत का दर्शन भी हो गया। अब प्रार्थना में उतरेंगे। सुबह शाम की प्रार्थना का अर्थ है अंतर जगत। स्नान तो हो ही गया, लेकिन जो भीतर की प्रसन्नता है उसको प्रकट करना, उसके संपर्क में आना, प्रसन्नता की शक्ति के साथ जीना, प्रार्थना इसलिए है जीवन में। <clears throat> जो मैं बात करने जा रहा हूं वो है निर्वाणषटकम। शंकराचार्य, आदि गुरु शंकराचार्य, धरती माता की गोद में ऐसी विभूति का जन्म, <clears throat> हमारा ही कुटुंबी जन, वैश्विक परिवार का ही कुटुंबी जन। तुम देखो उसकी ऊंचाई, 32 साल में उसे जो कहना था, करना था, सब कुछ कर लिया। <clears throat> उद्देश्य जो था उसके जन्म का, कि क्यों जन्म लिया मैंने इस धरती पर, कल्याणकारी उद्देश्य, अपना तो कल्याण कर ही लिया और हमें कल्याण के लिए रास्ता बता दिया, संदेश दे दिया, इसका उपयोग करना है। आत्मा संबंधित मैंने जितना भी साहित्य देखा उसमें जो गेय जिसे हम गा सके, मेरी दृष्टि से सर्वोत्तम प्रार्थना, सर्वोत्तम प्रार्थना। और जैसे जैसे आप करते जाओगे आपको पता चलेगा कि मैं सही हूं या गलत। और ऐसी प्रार्थना है, समझो आज कोई बिस्तर पर लेट गया शरीर, कभी ऐसा ही सूरज उगेगा, केसरी रंग का सूर्य, इतना सुंदर, ऐसा ही सुंदर प्रकृति मय वातावरण होगा, वृक्ष हिलते होंगे, पंछी गाते होंगे, सब मनुष्य अपने काम में व्यस्त होंगे, लेकिन मेरी आंख नहीं खुलेगी और मैं प्रतिनिधित्व हूं तुम्हारा। सबका एक दिन आता है, शरीर की यात्रा पूरी हो जाती है, जिसमें अभी हम सवार हो रहे हैं, वो यात्रा समाप्त हो जाएगी, हमारी आंख नहीं खुलेगी। हम चाहेंगे कि मुझे सूर्य का दर्शन करना है, नहीं कर सकोगे।
मुझे लगेगा कि आज पूनम की रात है, मैं पूर्णिमा देखूं तो सही कैसी है पूर्णिमा, जो परमात्मा ने प्रकट की है पूर्णिमा, जिसका संबंध, चंद्र का संबंध हमारे भाव शरीर से है, फूलों का संबंध चंद्र से, चंद्र की शांति से हमारे भाव शरीर हृदय चक्र का संबंध। मैं देखूं तो सही चंद्र कैसा है, चंद्र की रात कैसी है, पूर्णिमा की रात कैसी है, लेकिन मेरा शरीर अशक्त। फिर से बच्चे हो गए, जैसे हम छोटे थे, हमारा सामर्थ्य ही क्या था, मां की गोद में छीमूती करते थे। जो मां बनी है उसे पता है कि किस तरह से संतान को प्रत्येक पल संभालना पड़ता है, प्रत्येक पल। ये पुरुष को इतना पता नहीं चलेगा जो स्थिति का मैं वर्णन कर रहा हूं। स्त्री का अद्भुत भाव शरीर, अद्भुत। स्त्री अनजान है अपने भाव शरीर से। स्त्री के भाव शरीर की क्षमता, इसकी मृदुता, मृदुता की क्षमता पुरुष के भाव शरीर से अनेक गुना ज्यादा, अनेक गुना ज्यादा। ऐसी ही हालत जैसे जैसे वृद्धावस्था में हम प्रविष्ट होते हैं, हमारा शरीर काम नहीं कर सकता। हमें लेफ्ट साइड करवट बदलनी है, रात को दायां बायां होना है, नहीं हो सकते। सत्य, शरीर संबंधित सत्य जानना है, घबराने की कोई जरूरत नहीं। तुम शरीर हो ही नहीं, इसलिए तो प्रार्थना है शंकराचार्य की, तुम्हें याद दिलाने के लिए कि तुम कौन हो। चिदानंद रूप। प्रतिपल कोई भी हाल हो शरीर का, चाहे तुम बीमार हो, चाहे तुम स्वस्थ हो, चाहे तुम युवान हो, चाहे तुम बच्चे हो, चाहे तुम वृद्ध हो, कोई भी हाल हो, चिदानंद स्वरूप वही का वही। शिवोहम अवस्था प्रतिपल तुम्हारे साथ। परमात्मा का आलिंगन प्रतिपल हमारे साथ, हम परमात्मा की गोद में। प्रार्थना का उद्देश्य है, जब सुबह होती है और जहां से तुम मुझे समझ रहे हो, दिन को ही समझो जन्म। दिन को हाथ से जाने मत दो। जहां तुम्हारी आंख खुली, जब तुम्हारी आंख खुली, तुम अनुभव करो तुम प्रविष्ट हुए नए जन्म में, नया जन्म, नया दिन। जो कुछ तुम्हारा कल अधूरा रह गया था, उसे पूरे करने के लिए आज का दिन जो तुम्हारा अब तक अधूरा रह गया, जितना जीवन तुम जिए उसमें जो अधूरा रह गया उसका पूरा करने का अवसर आज का दिन, आज का जन्म, आज का जन्म बोलो, आज का जन्म समझो। धीरे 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 जन्म बदलेगा मृत्यु की ओर। जो जन्मा इस अस्तित्व में उसका मृत्यु सुनिश्चित। सत्य, सनातन सत्य, जो जन्म उसका मृत्यु सुनिश्चित। <clears throat> शरीर का जन्म, शरीर की मृत्यु सुनिश्चित। आत्मा का अर्थ अवकाश, <clears throat> उसका जन्म भी नहीं कहा जा सकता, वो तो है ही। हमें जानना है, हमें जानना है कि यह अवकाश अनुभव करना है। करते हैं, हम अनुभव करते हैं अवकाश का, और ये विस्तार है, अद्भुत विस्तार। हम विस्तार हो जाते हैं, इतना विस्तार, हम विलीन हो जाते हैं, अहंकार ओंकार में विलीन हो जाता है, संपूर्ण दर्शन हो जाते हैं हम, संपूर्ण दर्शन में गायब। जो अवस्था है उसे कहा जाता है शिवोहम। इसका स्मरण निर्वाणषटकम। जो प्रार्थना है उसका अपना विज्ञान है। जिस तरह से शब्द का असर है, मैं क्या शब्द बोल रहा हूं, तुम्हारे कान पर शब्द पड़ता है, तुम्हारे भीतर उस शब्द के अनुसार विचार भाव प्रकट होना शुरू होते हैं, जिसे दिव्यवाणी कहा जाता है। समझना इसका विज्ञान। दिव्यवाणी का श्रवण तुम्हें अपने आत्मा के संपर्क में लाता है, आत्मिक प्रकाश के संपर्क में लाता है। ये इस प्रकार का प्रागट्य है। समझ लो तुम भाषा जानते ही नहीं, मैं हिंदी में बोल रहा हूं, तुम हिंदी जानते ही नहीं। इस समय जो मेरा रूप है, प्रागट्य है, तुम दुनिया के कोई भी कोने में बैठे हो, तुम भाषा नहीं जानते, समझ लो कि तुम इंग्लिश जानते हो, हिंदी नहीं जानते, तुम केवल दर्शन करना शुरू कर दो दिव्यवाणी का, कान पर पड़ने दो शब्द केवल, तुम हिंदी जानते हो न जानते हो इससे इसका कोई मतलब नहीं।
ये माइंड ओरिएंटेड प्रक्रिया नहीं, ये इंफॉर्मेटिव पार्ट नहीं। इसका संबंध मन से नहीं समझा जा सकता। केवल दर्शन। जब दिव्यवाणी प्रकट हो रही है, मेरे शरीर का दर्शन, मेरे मुख से जो शब्द पड़ रहे हैं, चाहे तुम्हें उससे समझो चाहे तुम उसे न समझो, उसे कान में जाने दो। परमात्मा के संबंध में मैं ऐसा कहूंगा, ना परमात्मा हिंदी जानता है, ना परमात्मा संस्कृत जानता है, ना अंग्रेजी जानता है, ना हिब्रू जानता है। परमात्मा कोई भाषा जानता ही नहीं। परमात्मा जानता है तो मौन की वाणी। <clears throat> परमात्मा से संबंध दो विचार के बीच की जगह से होता है। तुम विचार से परमात्मा का संपर्क नहीं कर सकते, ध्यान से समझना इस बात को। दो विचार के बीच की जगह से तुम परमात्मा का संपर्क कर सकते हो। जैसे जैसे तुम देखते जाओगे अपने भीतर विचार विलीन होते जाएंगे, जगह बनती जाएगी। जगह का अर्थ है अवकाश। अवकाश का प्राचीन नाम आत्मा। आत्मा व्यक्तिगत, मेरा आत्मा, जयश्री का आत्मा, का आत्मा, रश्मिन का आत्मा, आत्मा अपना निजी स्वभाव। परमात्मा हम सबको जोड़ने वाला परम अवकाश। अब तेरा मेरा न रहा, हम परम अवकाश में विलीन हो जाना हमारी यात्रा का अंत। ये भी मन से समझा जा सकता है, मन से। यात्रा तो इससे अनेक गुना आगे। इतनी सृष्टि का चलना तुम जरा समझने की कोशिश करना, इतनी सृष्टि का चलना। और हम ऐसा समझते हैं खाली मनुष्य ही महत्वपूर्ण अंग है इस पृथ्वी का, इसलिए तो भूल हो रही है, इसलिए तो कोरोना प्रकट हुआ कि मैं भी तो हूं, तुम मुझे भूल गए। और जो हम नहीं मानते थे मानना पड़ा, मान रहे हैं। यहां पर ही अलर्ट हो जाना है समझदार मनुष्य को, कुछ गड़बड़ हो रहा है हमारे जीवन में। प्रकृति नष्ट नहीं होनी चाहिए। कम से कम विधायत्मक विचारशील मनुष्यों से, रचनात्मक मनुष्यों से प्रकृति और निखरनी चाहिए। जितनी हमारी क्षमता, जितनी हमारी क्षमता। तुम मुझे पूरी पृथ्वी दे दोगे तो मैं पूरी पृथ्वी पर मधुकंस बगीचा फैला दूंगा, फूलों से भरा हरा भरा बगीचा। लेकिन जो भी है हमारे पास, जो भी, रोना धोना नहीं, जो भी है हमारे पास, हमारे पास एक घर का छोटा सा आंगन है, 4 वृक्ष को भी बो देना है, तुलसी को भूलना नहीं है। स्वास्थ्यप्रद प्लांट धन्वंतरी ने खोजा और धन्वंतरी महान विभूति, धरती माता की गोद में, धरती माता का संतान, हमारा बड़ा भाई परमात्मा, हमारा बड़ा भाई परमात्मा धन्वंतरी, जो वनस्पति के साथ संवाद कर सकता है और वनस्पति उसके साथ संवाद कर सकती है कि इस गांव में ये व्यक्ति बीमार है, मैं उसे काम आ सकती हूं। तुम धर्म ऐसा क्षेत्र है, इतना रहस्यमय, आत्मिक विज्ञान, मैं तुम्हें विज्ञान कह रहा हूं और विज्ञान का सिद्धांत है तुम अनुभव के बिना मानना मत कि मैं सत्य कह रहा हूं, और मेरा इनकार भी मत करना कि मैं झूठ कह रहा हूं। तुम्हें अनुभव की यात्रा में निकलना पड़ेगा। लेकिन मैं जानता हूं धन्वंतरी को, आज जो हम हल्दी खाते हैं, अदरक खाते हैं, मरी खाते हैं, तुलसी खाते हैं, ये हमारे बड़े भाई धन्वंतरी भगवान की खोज, उसने भेंट किया अपने छोटे भाइयों को कि लो ये खाना, तुम कभी बीमार नहीं हो सकते। अन्न स्वयं औषध, अन्न स्वयं औषध। हर एक व्यक्ति को अपने शरीर पर काम करना है कि मैं किस तरह का अनाज खाऊं तो वो मेरे भीतर प्रसाद बने। प्रसाद, प्रसाद मंदिर ही कहना, प्रसाद मंदिर। जो समझ रहे हैं मुझे, अपने घर के रसोई घर को प्रसाद मंदिर नाम देना। भोजन नहीं, भोजन तो केवल भौतिक शरीर को टिकाने के लिए द्रव्य होता है। भोजन के साथ प्रकाश है, भोजन के साथ धरती मां का प्रेम है, ऐश्वर्य है। धरती माता का ऐश्वर्य जुड़ा हुआ है भोजन के साथ। इसको पहचानने के लिए प्रसाद शब्द कहना, प्रसाद, प्रसाद तुम्हारा जीवन को निखारेगा, तुम्हें स्वस्थ करेगा, शारीरिक तल पर, मानसिक तल पर, भावात्मक तल पर। और स्वास्थ्य का अनुभव परमात्मा का अनुभव, प्रार्थना का गायन, वात पित्त कफ को बैलेंस कर देता है सुबह में प्रार्थना का गायन। और प्रार्थना और सामान्य गीत गाना दोनों में बहुत अंतर है, जमीन आसमान का। जैसे कि मैं गा रहा हूं, ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, तुम कहोगे इसमें क्या गलत है, ये भी प्रेम की ही बात है, जरूर। लेकिन मैं इसके बाद आ रहा हूं, मेरे इसके बाद के जो दो टॉपिक है इस तरह के हैं। एक है प्रार्थना का रहस्य, प्रार्थना क्यों जरूरी है, शाब्दिक रूप में भी और गायन के रूप में भी। मनुष्य के जीवन के अनिष्ट को दूर करने के लिए प्रार्थना क्यों जरूरी है। दूसरा मैं टॉपिक ले रहा हूं, गायन, बांसुरी वादन और परमात्मा। मैं तुम्हें चिंतन के लिए, समझ के लिए पूछूंगा, कृष्ण, श्री कृष्ण, जिसके मुख से जीवन का परम संदेश, जीवन का परम संदेश, कोई भी कोना हो, जीवन का कोई भी कोना हो, श्री कृष्ण का मार्गदर्शन न हो। जब मैं भगवत गीता लूंगा तुम देखना उसका विस्तार, उसकी ऊंचाई, उसकी गहराई। उस कृष्ण के हाथ में बांसुरी रखने का क्या मतलब, और वो भी छोटी। पन्नालाल घोष और हरिप्रसाद चौरसिया तो इतनी लंबी बांसुरी लेकर बैठते हैं और कृष्ण के हाथ में इतनी छोटी बांसुरी। क्या वो नहीं जानते थे बड़ी बांसुरी? क्या मैसेज है? जवाब मेरे पास है, लेकिन मैं डायरेक्ट नहीं दूंगा, तुम जरा इसे सोचना। ये थेस्त पादारविंदा विश्ववंदित मुकुंदा, ये थेस्त पादारविंदा विश्ववंदित मुकुंदा, ये थेस्त पादारविंदा विश्ववंदित मुकुंदा। Name of the raag is Mohanam. Mohan का अर्थ प्रिय, कृष्ण का दूसरा नाम मोहन, मीठा। ये राग इतना मीठा अर्थ है। यथेस्त पादारविंदा, तुम कृष्ण का खड़े रहने का ढंग देखो, <clears throat> कितना मृदुता कृष्ण के व्यक्तित्व में, उसका खड़े रहने का ढंग केवल, और हाथ में छोटी सी बांसुरी, इसका बहुत बड़ा आध्यात्मिक संबंध है। पहले तो मैं इतना कह दूंगा, <clears throat> जो साधक या आध्यात्मिक विज्ञान के विद्यार्थी जैसे श्री रश्मिन है, महामृत्यु है, <clears throat> Jagannath है, जो बांसुरी जानते हैं या सीखने का प्रयत्न करते हैं। रश्मिन को तो ऐसा नहीं कहूंगा कि सीखने का प्रयत्न करते हैं, उसे तो और आगे जाना है। रश्मिन ऐसा व्यक्तित्व, बांसुरी वो ऐसे बजाता है घर में, बांसुरी पर धागा रखता है, जो बांसुरी है उसके पर धागा कि उसकी आवाज उसे भी सुनाई न दे, किसी और को तो डिस्टर्ब न करे, उससे अपने को भी इतनी सुनाई न दे, इतनी धीमी बांसुरी बजाता है। मैं उसे कहता हूं ये स्थान धीमी बांसुरी बजाने का है ही नहीं, देख तू कृष्ण का मंदिर प्रकृति में। मैं जब छोटा था, कृष्ण मेरी मां का भी प्रिय व्यक्ति, व्यक्ति तो नहीं कहते, विभूति जो नाम दो, लेकिन प्रिय पात्र मेरा भी। मैं कृष्ण से ऐसे बातें करता था कि जिस दिन मैं तेरा मंदिर बनाऊंगा, मैं तुझे कोई ईंट बींट के मंदिर में रखूंगा ही नहीं। तुम कृष्ण को देखो, समझो, धर्म समझ का विकास है। कृष्ण की मृत्यु तुम देखो, <clears throat> Somnath के पास अति सुंदर जगह सोमनाथ का मंदिर, पवित्र स्थान, हर इंसान का अनुभव लेना है उसकी आरती, वो स्थान, समुंदर किनारे उसकी आकृति देखो तुम, खाली दूर से आकृति सोमनाथ मंदिर के, खाली दर्शन दूर से, अंदर भी मत जाना। तुम्हें अगर ना जाना हो तो अंदर भी मत जाना, दूर से दर्शन कर लेना, तो भी तुम्हें कुछ प्राप्त हो जाएगा। मैं तुम्हें अपने अनुभव से कहता हूं, तुम जब भी जाओगे, जितनी बार जाओगे, तुम कुछ लेकर आओगे। इसके पास श्री कृष्ण की <clears throat> देह छोड़ने की जगह, इसके पास ही 5 किलोमीटर, कोई दूर नहीं। <clears throat> देह विलय का स्थान। और देह विलय का स्थान कहां कृष्ण ने अपना शरीर छोड़ा? क्या संदेश है जो कृष्ण को मानते हैं उसके लिए क्या संदेश है? जो कृष्ण को परम गुरु मानते हैं, यथेस्त पादारविंदा विश्ववंदित मुकुंदा, जिस मुकुंद की पूरा विश्व प्रार्थना करता है। तुम समझना, विश्व का अर्थ केवल पृथ्वी नहीं। कृष्ण जैसी विभूति जब जन्म लेती है, सूर्य चांद तारे वे उसका दर्शन करने के लिए आतुर रहते हैं। जिस आत्मा ने जन्म लिया वो तो आतुर ही है, उसकी आंख तो उसे देखने के लिए। जिसने जन्म नहीं लिया है उस आत्माओं की विद्युत पर भी इसका असर आता है। ऐसे श्री कृष्ण, उसके हाथ में बांसुरी क्यों? और उसका तुम देह विलय देखो प्रकृति में। <clears throat> क्यों? वो तो राजा थे द्वारका के, सोना की नगरी, राजमहल, कृष्ण का स्थान कोई ऐसा वैसा तो हो ही नहीं सकता। फिर भी देह विलय प्रकृति में। उसने क्या कहा हमें? मेरे राजमहल से जंगल कहीं ऊपर है। ये उसका संदेश है। चलो मैं तुम्हें कहता हूं, तुम्हें देह छोड़ना है तो प्रकृति में छोड़ो। मेरी भी आशा बता दूं तुम्हें, अपेक्षा, जब तक मैं काम कर सकता हूं तुम्हारे साथ, जब तक मेरा शरीर सक्रिय है, मैं बोल सकता हूं, वाणी से तुम्हें कुछ कहना है, समझाना है, समझ देनी है। विश्वविद्यालय, ऐसा विश्वविद्यालय, no tension at all, no book is allowed here, no book is allowed. अगर आपको बुक पढ़नी है, थोड़े दिन आप घूम के आओ, बाहर का कोई स्थान ले लो, धर्मशास्त्र का अभ्यास कर लो, सुन लो, वाणी सुननी है किसी और की, यहां पर नहीं। अगर प्रमाणिक हो तो। मैं ऐसे देखने नहीं आऊंगा कि आप अपनी मोबाइल में, पहले तो मोबाइल का अननेसेसरी उपयोग करना ही नहीं है, जहां पर जरूरत है उतना ही, उससे ज्यादा नहीं। <clears throat> ये वो स्थान है समझना जहां पर रश्मिन को बांसुरी धीमी बजाने की कोई जरूरत नहीं। कृष्ण का मंदिर प्रकृति में, जिसने अपना देह राजमहल में नहीं छोड़ा, जिसने अपना देह छोड़ा पीपल के वृक्ष के नीचे सो गए, आखिर में अपना देह छोड़ दिया। <clears throat> उसने संदेश दिया, हम भूल गए। ऐसी बहुत सी बातें हैं जो मेरा जी तड़पता है तुम्हें कहने के लिए कि ऐसे ऐसे शंकर हाथ में डमरू, शंकर के हाथ में डमरू, क्या इसका मैं तुम्हें बताऊंगा। इसके साथ बहुत बड़ा रहस्य है, बहुत बड़ा। डमरू केवल संकेत है। <clears throat> अब शंकर को तुम नाल दे देते बजाने के लिए, उस समय नाल थी, पखावज दे देते कम से कम गले में लटकाया हुआ। ये डमरू इतना मदारी बजाते हैं, ऐसा डमरू शंकर के हाथ में कैसा लगेगा? लेकिन गले में काला नाग, तुम ढोलक रखो तो वो थोड़ा रखने देगा, काला नाग बैठा है वहां फेण ऊंची करके। <clears throat> Kilometre दूर से दर्शन करके हम लौट सकते हैं। काला नाग तुम्हें पता चले यहां रहता है, यहां भी रहता है, दिखेगा भी। हम जिस जगह पर रहते हैं वो नागों का स्थान है।
ये नाग की जगह है। खाली हम ही थोड़े इस प्रकृति में, नाग भी है, सांप भी है, चूहा भी है। गणेश का वाहन, गणेश कोई मर्सिडीज में सवारी नहीं करते। गणेश अगर सवारी करते हैं आज भी तो चूहे पर। शिव अगर सवारी करते हैं आज भी नंदी पर। कितने प्लेन हो गए फिर भी एक जगह से दूसरी जगह जाना है, वो नंदी पर जाएंगे। जितना नंदी चलेगा उतनी ही यात्रा करेंगे, फिर उतर जाएंगे। शंकर जैसे कृष्ण, तो शंकर को कम मानते हैं। जो सन्यासी हाथ में कुछ भी नहीं, उस समय का सन्यासी, भिक्षा पात्र हाथ में खाली, फिर भी गृहस्थ जीवन। पार्वती जैसी पत्नी जिसका उद्देश्य है परमात्मा का दर्शन, जिसके जीवन का उद्देश्य है परमात्मा का दर्शन। ये दोनों का मिलन, गणेश कार्तिकेय जैसे पुत्र, सब तेजस्वी पुत्र। और अंत कैसा, शंकर क्या काम करते हैं? अंत में अपने को स्मशान में ले जाते हैं। अंत में समझना इस बात, शंकर पूरे समय स्मशान में रहे हो न रहे हो, ये आपके रिसर्च का विषय मैं आपको दे देता हूं कि वो रहे थे नहीं रहे थे पूरे जीवन। और रिसर्च भी शास्त्रों में नहीं करना है, आंख बंद करके अपने अंतर जगत में करना है। लेकिन मैं तुम्हें शंकर का अंत कहता हूं, शरीर का। शंकर शरीर छोड़े, शंकर भगवान ने शरीर छोड़ा, उससे पहले अंतिम वास था स्मशान, मनुष्य को जगाने के लिए। जब उसे पता चल गया कि अब मेरा शरीर आगे नहीं जाएगा और जरूरत भी नहीं, मुझे जो काम करना था इस धरती पर मैंने कर लिया। महामृत्यु शब्द मैंने दे दिया, महाअमृत शब्द मैंने दे दिया। चलो शंकर कभी थे, आज मैं, दोनों के बीच का अंतर तुम देखो, फिर भी तुम प्रेम देखो मेरा शंकर के प्रति। उसने जो भी मेहनत की, प्रयास किया मनुष्य को उठाने के लिए, ये शब्द उसके है, महामृत्यु, महाअमृत। मेरे विश्वविद्यालय मेरा है, मैंने लगाया कि चलो इन दोनों का उपयोग किया जा सकता है। महामृत्यु का अर्थ है इच्छा से ऊपर उठ जाना, मृत्यु से पहले की घटना, मन से ऊपर उठ जाना अर्थात महामृत्यु। महाअमृत अर्थात कल्याणकारी शिव के जगत में शिवत्व के साथ एक हो जाना, अहंकार मिट जाना। विश्वविद्यालय का अर्थ विस्तार, जो स्थान का अभ्यास तुम्हारे हृदय को विस्तार देता है, तुम्हारी भावात्मक शक्ति खोलता है, विस्तार। इसकी विद्या का आलय, ऐसा स्थान जहां पर तुम विद्या का अभ्यास करने हो, इच्छा से ऊपर किस तरह से उठा जा सकता है और कैसे परम अमृत को पाया जा सकता है। One of the beautiful vidhi is प्रार्थना का गायन सुबह में। निसा रे म प नि सा, निसा निसा रे सा, निसा रे म रे सा, निसा रे म प म रे सा, निसा रे म प नि सा, निसा रे सा म रे सा नि प म रे सा नि सा, जिसका असर आपके भावात्मक शरीर पर। स्वर का संबंध तुम्हारे मन से नहीं, समझना इस बात को। प्रार्थना का रहस्य जब मैं लूंगा पूरे विस्तार से तुम्हें अनुभव करके मेरी प्रियतम प्रार्थनाएं मैं प्रकट करूंगा जगत पर कि ये प्रार्थना कुछ अद्भुत है। तुम मानो न मानो तुम्हारी स्वतंत्रता, प्रकट करना न करना मेरी स्वतंत्रता। और क्यों न करूं प्रकट, मैं जानता ही हूं, रश्मिन से भी करवा रहा हूं कि तू ऐसे ही मर जाएगा, सब कुछ तूने जाना है वो लेकर तू मेरे पास रह, तू देख मैं तेरी शक्ति का जो उपयोग करता हूं, तू भी देख और जो तेरे साथ है वो भी देख किस तरह से बाहर निकालता हूं तेरी शक्ति को। अभी जो हाथ कंप रहा है वो ओवर एनर्जी हो रही है भीतर, इसलिए कंप रहा है। तुम बांसुरी बजाओ, 3 महीने में तुम्हारे सॉल्व प्रॉब्लम। 3 महीना कोई बड़ी बात नहीं है। और 3 महीने के बाद सॉल्व न हुआ तो भी मुझे छोड़ना नहीं है, क्योंकि ऐसा हो सकता है चौथे महीने तुम्हारा हाथ ठीक हो जाए। स्वर का संबंध तुम्हारे मगज बगज से नहीं, तुम्हारी इंफॉर्मेटिव पार्ट से कोई लेना न देना प्रार्थना को। प्रार्थना का संबंध तुम्हारे भाव से, हृदय चक्र के साथ। और भाव का संबंध समझाने के लिए मैं तुम्हें कहता हूं, मां और बच्चे का संबंध। बच्चा ए ए बूबू करता है, फिर भी मां उसे पूरे दिन पपी करती रहती है।
बच्चा <clears throat> छी मोती उसको भेंट करता है उसके प्रेम के बदले में, फिर भी माँ उसे अपने गले से ही लगा रखती है। ये भावात्मक संबंध, संगीत का संबंध। Music is not the information. मैं इस पृथ्वी पर प्रकट करने जा रहा हूं दिव्य संगीत। दिव्य का अर्थ है प्रकाश, जो तुम्हें प्रकाश के संपर्क में लाता है। जो संगीत, प्रार्थना का विज्ञान, प्रार्थना की भेंट। ये जो स्वर है, नी सा रे म प नी सा नी प म रे सा नी सा प नी सा प नी सा प, इससे नीचे स्वर है, मैं नहीं गाऊंगा। क्यों? गाया नहीं जा सकता। प नी सा रे म प नी सा रे म, ऊपर नहीं जाऊंगा। क्यों? नहीं जा सकता। और इतने स्वर क्या कम है? इतने स्वरों से मैं अद्भुत प्रार्थना तुम्हारे आगे अद्भुत राग में प्रकट करता हूं। शंकराचार्य और मेरा मैं संबंध कहता हूं तुम्हें। <clears throat> आदि गुरु शंकराचार्य ने निर्वाणषटकम इस पृथ्वी पर प्रकट किया, मैं उसे राग दे रहा हूं। निर्वाणषटकम किस तरह से गाया जाना चाहिए ताकि उसका असर तुम्हारे हृदय चक्र पर आए। तुम स्वयं अनुभव करो, देखो कि प्रार्थना का क्या रंग है। प्रार्थना सुबह शाम तुम्हारे जीवन को किस तरह से निखारती है, और वो भी ऐसी वैसी प्रार्थना है। कोई भी प्रार्थना ऐसी वैसी नहीं हो सकती, लेकिन प्रार्थना का अपना विज्ञान है। थोड़ी समझ के लिए मैं तुम्हें कहूं, <clears throat> जैसे मैं गाता हूं, <clears throat> हे गोविंद हे गोपाल, हे गोविंद हे गोपाल, हे गोविंद, राखो शरण अब तो जीवन हारे, हे गोविंद। कृष्ण की प्रार्थना कि अब तो तू उगार, कितने समय हम ऐसे वर्तुलाकार ही घूमते रहेंगे, घूमते रहेंगे, घूमते, कब हम लीनियर यात्रा करेंगे? इतना बड़ा आकाश, कब हमारा प्लेन उड़ेगा? अब तो उड़ा तू। ये प्रार्थना का हार्द है। क्या ये बुरा है? ये निर्वाणषटकम से कम है? लेकिन समझना, इसका असर तुम्हारा हृदय चक्र, तुम्हारा भाव शरीर। निर्वाणषटकम प्रगट होता है उसकी शक्ति तुम्हारे तीसरे नेत्र को प्रभावित करती है। ये तटस्थ है। ये जो संदेश है ये तटस्थ संदेश है। तटस्थ जैसे ओम, ओम का कोई अर्थ नहीं। ओम केवल संकेत है भीतर के नाद का कि हमारे भीतर अविरत ऐसा नाद प्रकट है। उसके संपर्क में आने के लिए जो विधि है वो है ओमकार। इसी तरह से ये जो प्रार्थना है निर्वाणषटकम, ये तटस्थ रचना है। संपूर्ण इसका संबंध आत्मिक शक्ति के साथ, ये विज्ञान है। जैसे कि न पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुखम न मंत्रो न तीर्थम न वेदा न यज्ञ अहम भोजनम नैर्व भोज्यम न भोक्ता। तीन पंक्ति, चौथी पंक्ति स्मरण, चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम। हर तीन पंक्ति नेगेटिव, माइंड ओरिएंटेड, माइंड को प्रभावित करती है, मन अस्वीकार, ना ये नहीं वो नहीं, फरियाद, नकारात्मक, न न न। अंत चौथी पंक्ति, ये विज्ञान, इसको प्रकट करने का विज्ञान। आत्मिक शक्ति प्रार्थना के द्वारा कैसे जगाई जा सकती है, ये इसका विज्ञान, साहित्य का विज्ञान कि शब्द के रूप में आत्मा के संपर्क में आपको कैसे ले लिया जा सकता है। उस समय का शंकराचार्य जब घूमते थे इस धरती माता के ऊपर, उस समय का विज्ञान उसने साहित्य में इस तरह से प्रकट किया। इसका योग्य राग मेरी दृष्टि से कर्नाटकी क्लासिकल से मध्यमावती, उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत से तुम्हें उसे मेघ कहना है तुम मेघ कहो, मधुमात सारंग कहना है तुम मधुमात सारंग कहो। मैं जोड़ रहा हूं कृष्ण और शिव को।
प्रार्थना में उतरे। ओम पूर्णमद पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। Same line on the flute. प्रार्थना में उतरे। मनोबुद्ध्यहंकार चित्तानि नाहं, मनोबुद्ध्यहंकार चित्तानि नाहं, न च स्तोत्र जीवे न च घ्राण नेत्रे, मनोबुद्ध्यहंकार चित्तानि नाहं, मनोबुद्ध्यहंकार चित्तानि नाहं, न च स्तोत्र जीवे न च घ्राण नेत्रे, न च व्योम भूमिर्न तेजो न वायु, न च व्योम भूमिर्न तेजो न वायु, न च व्योम भूमिर्न तेजो न वायु, चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहं, चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहं, चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहम्। न च प्राण संज्ञो न वै पंचवायु,
न च प्राण संज्ञो न वै पञ्चवायु,
न च प्राण संज्ञो न वै पंचवायु।
न च प्राण संज्ञो न वै पञ्चवायु।
न वा सप्त धातु न वा पंचकोशा।
न वा सप्त धातु न वा पञ्चकोशा।
न च प्राण संज्ञो न वै पंचवायु।
न च प्राण संज्ञो न वै पञ्चवायु।
न वा सप्त धातु न वा पंचकोशा।
न वा सप्त धातु न वा पञ्चकोशा।
न वाक्पाणि पादो न चोपस्थ पायु।
न वा पाणिपादो न चोपस्थपायु।
न वाक्पाणि पादो न चोपस्थ पायु।
न वाक्पाणिपादो न चोपस्थपायु।
चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।
चिदानन्द रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
चिदानंद
रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोह।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोहो।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोह।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोहो।
मदो नैर्व मे नैर्व मात्सर्य भाव।
मदो नैव मे नैव मात्सर्य भाव।
मदो नैर्व मे नैर्व मात्सर्य भाव।
मदो नैव मे नैव मात्सर्य भाव।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोह।
न मे द्वेष रागो न मे लोभ मोहो।
मदो नैर्व मे नैर्व मात्सर्य भाव।
मदो नैव मे नैव मात्सर्य भाव।
न धर्मो न चार्थो न कामो न मोक्ष।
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 चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।
चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।
चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
न पुण्यं न पापं न सौख्यं न दुःखं।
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 न मंत्रो न तीर्थं न वेदा न यज्ञा।
न मन्त्रो न तीर्थं न वेदा न यज्ञा।
न मंत्रो न तीर्थं न वेदा न यज्ञा।
न मन्त्रो न तीर्थं न वेदा न यज्ञा।
अहं भोजनं नैव भोज्यं न भोक्ता।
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 चिदानंद रूप शिवोहम शिवोहम।
चिदानंद रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
चिदानंद
रूप शिवोऽहं शिवोऽहं।
न मे मृत्यु शंका, न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद, न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद, न मे मृत्यु
शंका, न मे जाति भेद।
पिता नैर्व मे नैर्व माता न जन्म।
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 न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद।
न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद।
पिता नैर्व मे नैर्व माता न जन्मा।
पिता नैर्व मे नैर्व माता न जन्मा।
बंधु न मित्रं, न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद, न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद। पिता नैर्व मे नैर्व माता न जन्मा। पिता नैर्व मे नैर्व
माता न जन्मा।
बंधु न मित्रं, बंधु न मित्रं, गुरु नैव शिष्यं। बंधु न मित्रं, गुरु नैव शिष्यं। बंधु न मित्रं,
गुरु नैव शिष्यं।
चिदानंद रूप शिवोहं शिवोहं। चिदानंद रूप शिवोहं शिवोहं। चिदानंद रूप शिवोहं शिवोहं। शिवोहं शिवोहं
शिवोहं शिवोहं।
शिवोहं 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 शिवोहं।
शिवोहम। आंखों को बंद कर दे, थूक गले में निकाल ले। गले की क्षमता केवल बोलना नहीं है, गले की क्षमता है गाना। गले की क्षमता केवल गीत गाना नहीं है, केवल गले की क्षमता है प्रार्थना को प्रकट करना। आपकी आंखें बंद। ओम शांति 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 मंत्र में प्रवेश करें। इससे पहले एक मानसिक प्रक्रिया। पिछले 24 घंटों में इस जगत के किसी भी व्यक्ति के प्रति आपके भीतर क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, तिरस्कार या काम वासना का भाव पैदा हुआ हो तो उस व्यक्ति का नाम स्मरण कर लो, उसका चेहरा आंखों के सामने ला दो। पिछले 24 घंटों में इस जगत के किसी भी व्यक्ति के प्रति आपके भीतर क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, तिरस्कार या काम वासना का भाव पैदा हुआ है तो उस व्यक्ति का नाम स्मरण कर लो अपने भीतर, उसका चेहरा आंखों के सामने ला दो। जो तुम्हारे आंखों के समक्ष बात प्रकट हो जाएगी वो कभी तुम्हारा पीछा नहीं कर सकती। आज का कचरा अभी साफ। हम प्रवेश कर रहे हैं पवित्र मंत्र शांति मंत्र में, जिसके तीन मुख्य स्थान। पहली शांति में ध्यान दे, पहला पवित्र स्थान आपका नाभि केंद्र मणिपुर चक्र। दूसरी शांति में ध्यान दे आपका मूलाधार चक्र काम केंद्र, जिसमें आपके शरीर का निम्नतम हिस्सा धरती माता की गोद को स्पर्श कर रहा है, उस संवेदना पर ध्यान ले जाने का सहज प्रयास। तीसरे शांति में आपकी छाती दो निपल के बीच का मध्य स्थान, उस पर ध्यान केंद्रित करने का सहज प्रयत्न करें। हम सब एक साथ प्रवेश कर रहे हैं शांति मंत्र में, पवित्र शांति मंत्र।
शांति मंत्र का अर्थ गठन केवल श्रवण करें। हमारे नाभि केंद्र मणिपुर चक्र की सारी विक्षिप्त एवं अशुद्ध संवेदनाएं शुद्ध हो, शांत हो। हमारे काम केंद्र मूलाधार चक्र की सारी विक्षिप्त एवं अशुद्ध संवेदनाएं शुद्ध हो, शांत हो। हमारे हृदय चक्र भाव शरीर के सारी विकसित एवं अशुद्ध संवेदनाएं शुद्ध हो, शांत हो। हम सब सदा हमारे भीतर परम मौन का, परम शांति का अनुभव करते रहे। हम सब सदा हमारे बाहर आंखों को खोल दे, परम शांति का अनुभव करते रहे। हम सब सदा सर्वत्र परम शांति का अनुभव करते रहे। अस्तु।